अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चल रही मंदी का असर भारतीय बाजार पर भी दिखने लगा है। मंगलवार को सोने और चांदी की कीमतों में बड़ा उछाल देखना देखने को मिला। इसके बाद 24 कैरेट 10 ग्राम स्टैंडर्ड सोने की कीमत बढ़कर चौहत्तर हजार को पार कर गई है। वहीं चांदी प्रति किलो की कीमत दो हजार पचास रुपए बढ़कर पचानवे हजार दो सौ रुपए पर पहुंच गई है। सराफा व्यापारियों के अनुसार लोकसभा चुनाव परिणाम आने तक भारतीय बाजार में सोने और चांदी के दाम अस्थिर रहने की प्रबल संभावना है। जयपुर सराफा कमेटी की ओर से जारी भाव के अनुसार जयपुर में 24 कैरेट सोने की कीमत चौहत्तर हजार दो सौ पचास रुपए प्रति 10 ग्राम पर आ गई है, जबकि 22 कैरेट सोने की कीमत उनहत्तर हजार सात सौ रुपए प्रति 10 ग्राम पर पहुंच गई है। सोना 18 कैरेट उनसठ हजार छह सौ रुपए प्रति 10 ग्राम और 14 कैरेट अड़तालीस हजार छह सौ रुपए प्रति ग्राम पर पहुंच गया है। चांदी रिफाइंड की कीमत पचानवे हजार दो सौ रुपए प्रति किलो पर पहुंच गई है। जयपुर सराफा एसोसिएशन के राज शर्मा ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में चल रहे विवाद और भारत में जारी लोकसभा चुनाव की वजह से शेयर मार्केट में उतार चढ़ाव का दौर है। बाजार की इस स्थिति के बाद आम आदमी के साथ व्यापारी भी सोने और चांदी में निवेश करना पसंद कर रहे हैं। दुनिया भर में बढ़ रहे तनाव के बाद वित्तीय अनिश्चितता के हालात पैदा होने के डर से दुनिया भर के केंद्रीय बैंक सोने और चांदी में निवेश कर रहे हैं। इससे सोने और चांदी की कीमत में इजाफा हुआ है। ऐसे में कीमती धातुओं की कीमत में बढ़ोतरी का सिलसिला जून के पहले सप्ताह तक जारी रहने की संभावना है।